हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में Black Scholes Model को डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम इसकी मीनिंग, एजम्पशन और इसके फॉर्मूले को भी समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कि Black Scholes Model है क्या। तो जैसे हमने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में फ्यूचर की प्राइसिंग को कैलकुलेट करने के लिए कॉस्ट ऑफ कैरी मॉडल देखा था ना, जो हमें ये बताता था कि फ्यूचर की प्राइस कैसे कैलकुलेट करते हैं, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस कैसे निकालते हैं। सेम उसी तरीके से Black Scholes Model है जो कि हमें ऑप्शंस की प्राइस को कैलकुलेट करने के लिए बनाया गया है। मतलब ये मॉडल जो डेवलप किया गया वो बेसिकली किस चीज़ के लिए, ऑप्शंस की क्या प्राइस होनी चाहिए उस चीज़ को ये कैलकुलेट करता है। अब ऑप्शन हमारा कॉल ऑप्शन हो या पुट ऑप्शन हो, दोनों में से कोई भी चीज़ हो, उसकी प्राइसिंग के लिए ये मॉडल बनाया है। अच्छा, आपको क्लियर होगा कि ऑप्शन क्या होता है। ऑप्शन एक राइट होती है, पावर राइट, कि हम चाहें तो बाय करें चाहें तो ना करें, मेरे पास ये राइट हो। तो कॉल ऑप्शन क्या होता है कि जब मेरे पास हम, हम जब परचेज़ करते हैं, इस कॉन्ट्रैक्ट में जब एंट्री लेंगे, हम परचेज़ करने के कॉन्ट्रैक्ट में एंट्री कर रहे हैं। मतलब कॉल ऑप्शन का मतलब हम ऑप्शन खरीद रहे हैं बाय करने का, हम राइट खरीद रहे हैं, पावर खरीद रहे हैं बाय करने की, कि हम फ्यूचर में खरीदेंगे। इसी तरीके से पुट ऑप्शन क्या है, यहाँ पे हम परचेज़ कर रहे हैं राइट, हम पावर परचेज़ कर रहे हैं सेल करने की, तो यहाँ पे हम पुट को मतलब सेल करने का ऑप्शन, तो सेल करने का राइट खरीद रहे हैं, परचेज़ करने का राइट खरीद रहे हैं, तो that is your call option and put option. तो कॉल ऑप्शन हो या पुट ऑप्शन हो, किसी की भी प्राइस कितनी होनी चाहिए वो हम किस मॉडल से कैलकुलेट कर रहे हैं, Black Scholes Model से। और बेसिकली प्राइसिंग के लिए दो ही मॉडल होते हैं, एक बाइनोमियल और एक Black Scholes Model, राइट। तो Black Scholes Model जो होता है हमारा, वो एक मैथमेटिकल इक्वेशन है जिसके थ्रू हम ऑप्शन की प्राइसिंग समझते हैं कि ऑप्शन की क्या फेयर प्राइस होनी चाहिए। तो इसीलिए इस मॉडल, ये मॉडल जो हमें यूज़ करता है वो क्या करके बताता है कि किसी भी स्टॉक ऑप्शन की फेयर प्राइस क्या होनी चाहिए। फेयर प्राइस मतलब थ्योरेटिकल प्राइस। जैसे हमने देखा था ना कि फ्यूचर प्राइस में स्पॉट फ्यूचर पैरिटी प्राइस होती है, या फिर हम इसको कहते हैं cost of carry, cost of carry model. तो ये हमें क्या बताते थे कि फेयर वैल्यू क्या है, इस फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट प्राइस की फेयर वैल्यू क्या होनी चाहिए। इसी तरीके से अगर हम Black Scholes Model यूज़ करते हैं तो ये हमें बताता है कि इस ऑप्शन की, चाहे वो कॉल ऑप्शन हो चाहे पुट ऑप्शन हो, ऑप्शन की प्राइस क्या होनी चाहिए, फेयर वैल्यू, थ्योरेटिकल वैल्यू क्या होनी चाहिए, मार्केट में क्या है ये बात नहीं, क्या होनी चाहिए, ये हमें कहाँ से कैलकुलेट होता है, Black Scholes Model से। अच्छा, ये मॉडल जो है इसको बीएमएस मॉडल कहते हैं। ये मॉडल बेसिकली क्या करता है, छः वेरिएबल्स हैं जिनको कंसीडर करता है। मतलब पूरा मॉडल, ये पूरा मैथमेटिकल इक्वेशन जो फ्रेम किया गया कि जिससे हम प्राइस को कैलकुलेट करके रख पाएँ और प्राइस समझ पाएँ, वो सिक्स वेरिएबल्स पर डिपेंड था। अब ये वेरिएबल्स कौन-कौन से थे? पहला टाइप ऑफ ऑप्शन, ऑप्शन आपको पता होना चाहिए कि आप किस ऑप्शन के लिए प्राइस कैलकुलेट कर रहे हैं, कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन, राइट। तो कॉल ऑप्शन के लिए आपका अलग उन्होंने मैथमेटिकल इक्वेशन दे दी, पुट ऑप्शन के लिए आपकी एक अलग मैथमेटिकल इक्वेशन दे दी। क्लियर है? तो हमें सबसे पहले क्या पता होना चाहिए, कॉल या पुट ऑप्शन। दूसरा अंडरलाइंग स्टॉक प्राइस, जो जिस स्टॉक के लिए, जिस चीज़ के लिए आप ये ऑप्शन परचेज करने की बात कर रहे हैं, ऑप्शन ले रहे हैं, चाहे कॉल या पुट, उसकी प्राइस क्या है, मतलब उसकी स्पॉट प्राइस है ना, मार्केट में वो अंडरलाइंग एसेट्स कितने का सेल हो रहा है, मतलब मार्केट में मार्केट वैल्यू क्या है, उस अंडरलाइंग एसेट्स की मार्केट वैल्यू क्या है, तो that is your spot price. आपको स्पॉट प्राइस पता होना चाहिए। टाइम, ये ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट आप जो लेने जा रहे हैं, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट या आप कॉल या पुट जो भी ले रहे हैं, वो कितने टाइम पीरियड के लिए आप ले रहे हैं, दो महीने के लिए, तीन महीने, आप ये राइट कितने समय के लिए खरीद रहे हैं कि तीन महीने में हम ये राइट एक्सरसाइज करेंगे या दो महीने में ये राइट एक्सरसाइज करेंगे, तो आप कितने टाइम पीरियड के लिए ऑप्शन परचेज किए, ये आपको टाइम पता होना ज़रूरी है, right. Strike price, strike price मतलब अगर आप कहते हैं कि हम परचेज कर रहे हैं राइट, हम बाय करने का राइट परचेज कर रहे हैं या सेल करने का राइट परचेज कर रहे हैं, पर हम परचेज कर रहे हैं क्या, राइट ऑप्शन परचेज कर रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में आपको ये पता होना चाहिए कि उस ऑप्शन की प्राइस क्या है, स्ट्राइक प्राइस क्या है, मतलब तीन महीने बाद आप किस रेट पे खरीदने वाले हैं, ठीक है। मतलब वो जो आपका स्टॉक प्राइस है, जो अंडरलाइंग स्टॉक था उसकी जो स्पॉट प्राइस है उसकी स्ट्राइक प्राइस क्या होगी, आप कितने के लिए कर रहे हैं। देखिए ऑप्शन की प्राइस आपको कैलकुलेट करनी है, राइट, लेकिन हम ये कह रहे हैं स्ट्राइक प्राइस का क्या मतलब होता है कि जैसे सपोज करिए कि आप दो सौ का कोई आपका कॉन्ट्रैक्ट है, ऑप्शन जो आप खरीद रहे हैं कि आपके सामने कोई प्रोडक्ट है, उसको अगर आज आप परचेज़ करते हैं तो आपको दो सौ का पड़ेगा। आप कहते हैं कि ये हम आज नहीं परचेज़ करेंगे, अगर इसको हम एक महीने बाद परचेज़ करेंगे, मतलब हम आपसे परचेज़ करेंगे, अगर हम चाहेंगे तो हम आपसे परचेज़ कर लेंगे, हम ऐसा राइट खरीद रहे हैं कि आपको देना ही पड़ेगा, आपकी ऑब्लिगेशन बन जाएगी, तो मैं इसको परचेज़ करूँगी और फ्यूचर में दो सौ दस में परचेज़ करूँगी। तो ये जो दो सौ दस में परचेज़ करूँगी ये स्ट्राइक प्राइस हो गया, लेकिन ये राइट, ये पावर खरीदने के लिए मुझे आज भी तो कुछ पैसा देना पड़ेगा ना, कि हम एक महीने बाद दो सौ दस में ही इसको खरीदेंगे, इसके लिए हमें आज कुछ पैसा देना पड़ेगा ना। तो जो हम आज पैसा देंगे कि ये हम राइट खरीद सकें, that is your option price, ये ऑप्शन प्राइस कहलाया, राइट। और हम एक महीने बाद इसको दो सौ दस में खरीदेंगे, ये दो सौ दस हमारी स्ट्राइक प्राइस कहलाई। तो ये तो क्लियर है कि ऑप्शन प्राइस क्या हुई, स्ट्राइक प्राइस क्या हुई, स्पॉट प्राइस क्या हुई, ये तीनों अलग है। आज खरीदते तो क्या रेट चल रहा है, that is your spot price. एक महीने बाद अगर हम खरीदने का पावर खरीद रहे हैं कि हम राइट खरीद रहे हैं कि हम खरीद सकते हैं, आपसे खरीद सकते हैं और आपको बेचना पड़ेगा, तो ये जो राइट खरीद रहे हैं वो जितने में आज खरीदेंगे वो हमारी ऑप्शन प्राइस हुई। और हम ये जो राइट खरीद लिए कि हम एक महीने बाद अगर खरीदेंगे तो आपको इसी प्राइस पे देना पड़ेगा, वो प्राइस हमारी स्ट्राइक प्राइस होती है। Is it clear? तो आपको स्ट्राइक प्राइस पता होनी चाहिए, यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, राइट। नेक्स्ट वोलेटिलिटी। वोलेटिलिटी मतलब क्या होता है कि कितना मार्केट या कितना चीज़ें वोलेटाइल है, कितना ज़्यादा उसमें फ्लैक्चुएशन है, कितना वेरी कर रहा है, इसको हम स्टैंडर्ड डेविएशन से डिनोट करते हैं। क्लियर? स्टैंडर्ड डेविएशन कितना डेविएट कर रहा है, कितना वोलेटाइल है आपका, राइट। तो ये हम वॉलेटिलिटी जो है ये हमें पता होनी चाहिए। और नेक्स्ट है risk free rate of return, मतलब किस इंटरेस्ट रेट, जो risk free rate of interest है वो आपको रिटर्न का जो रेट है वो आपको पता होना चाहिए। तो इन्होंने कहा कि Black Scholes Model ने क्या कहा कि भाई ऑप्शन की प्राइस हम पता कर लेंगे कि फेयर प्राइस कितनी होनी चाहिए, सब्जेक्ट टू कि ये छः चीज़ें हमें पता हों। इन छः चीज़ों के बेसिस पे उन्होंने एक मैथमेटिकल इक्वेशन दिया और इस इक्वेशन के बेसिस पे उन्होंने ऑप्शन की प्राइस को कैलकुलेट किया कि अगर आप खरीदना चाहते हैं पावर राइट राइट खरीदना चाहते हैं तो आज आपको कितना पे कर देना है, उस ऑप्शन की क्या प्राइस होगी, वही हमें Black Scholes Model बताने वाला है। ठीक, अब ये मॉडल जो डेवलप हुआ उसे डेवलप किया किसने था, तो इकोनॉमिस्ट थे फिशर ब्लैक एंड मैरोन स्कॉल्स ने 1973 में ये Black Scholes Model को डेवलप किया था। और इस पूरे आइडिया को जो इन्होंने पूरा मॉडल ये जो बनाया, जो इन्होंने फाइनेंशियली कैसे इसको कैलकुलेट करना, ये चीज़ें पूरा इक्वेशन बनाई, इसको सबसे पहले रॉबर्ट सी मैरोटन लेके आए थे सामने और इसीलिए इसका क्रेडिट, इस मॉडल का क्रेडिट उन्हें भी जाता है। और इसी वजह से इस मॉडल का एक और नाम है Black Scholes मैरोटन मॉडल या B S M model, right. तो बी एस एम मॉडल क्या हो गया, Black Scholes मैरोटन मॉडल, ना कि Black Scholes Model. क्लियर है? तो बी एस एम मॉडल ये हो गया आपका। ठीक, तो ये जो मॉडल है ये पूरा ऑप्शन की प्राइस कैलकुलेट करेगा कि राइट खरीदने का कितना पैसा देना है आपको। अगर आप फ्यूचर में खरीदने के लिए कोई फिक्स प्राइस डिसाइड कर रहे हैं तो उसके लिए आपको आज पावर खरीदनी है, तो ये पावर खरीदने का क्या पैसा देना है, ये राइट खरीदने की चार्जेस या राइट खरीदने का प्राइस आपको बताने वाले थे इस मॉडल के थ्रू। तो ये जो मॉडल है ना, ये प्राइस को डिटरमाइन करेगा यूरोपियन ऑप्शन के बेसिस पे। तो ये मॉडल को बेसिकली यूज़ होता है यूरोपियन ऑप्शन पे। क्लियर है? अब यूरोपियन ऑप्शन का क्या मतलब हुआ? यूरोपियन ऑप्शन क्या कहता है कि जो भी आपका ऑप्शन है, जो राइट है, वो सिर्फ एक्सपायरी डेट पे ही एक्सरसाइज होगी। मतलब अगर मैंने कहा कि मैं ये ऑप्शन ले रही हूँ, मैं राइट खरीद रही हूँ कि मैं आपको सेल करूँगी टू थर्टी पे, मैंने राइट क्या खरीदा कि मैं सेल करूँगी टू थर्टी पे, ये मेरी पावर है। अब मैं पावर एक्सरसाइज करूँ ना एक्सरसाइज करूँ, ये मेरी चॉइस है, लेकिन मैंने पावर खरीद ली कि सेल करेंगे तो दो सौ तीस पे ही सेल करेंगे, चाहे, अ, उस समय मार्केट का रेट दो सौ क्यों ना चल रहा हो, लेकिन आप मतलब जो भी चल रहा हो, पर हम जो सेल करेंगे वो टू थर्टी पे ही सेल करेंगे। हमने ये डिसाइड कर लिया, ये राइट हमने खरीद लिया। क्लियर है? तो अब हम एक महीने के लिए राइट खरीदे ना, तो एक महीने का जो एक्सपायरी डेट होगा उसी दिन ये ख़त्म होगा, उसी दिन ये राइट एक्सरसाइज होगा, उसके पहले एक्सरसाइज नहीं हो सकता है, ऐसा यूरोपियन ऑप्शन कहता था। तो बेसिकली ये मॉडल यूरोपियन ऑप्शन के लिए बनाया गया था, इसीलिए कहा जाता है कि एक्सपायरी डेट का क्या है वो बहुत मैटर करने वाली है, आपका टाइम पीरियड कि कब एक्सपायर होगा, क्योंकि जब तक एक्सपायर नहीं होगा तब तक उसी टाइम पीरियड के बेसिस पे ये आपका मॉडल कैलकुलेट हो रहा है, राइट राइट क्योंकि ये यूरोपियन ऑप्शन पे बेस्ड है, अमेरिकन ऑप्शन पे नहीं। अमेरिकन ऑप्शन क्या होता है कि जो एक्सपायरी डेट है उससे पहले भी ऑप्शन एक्सरसाइज किया जा सकता है। आप, आपने राइट खरीदा, अब राइट किसी भी दिन आप एक्सरसाइज कर लीजिए, उससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन यूरोपियन ऑप्शन कहते हैं राइट आपको कब एक्सरसाइज करना है, एक्सपायरी डेट पे ही एक्सरसाइज करना है। तो ये मॉडल किस पे बेस्ड है, यूरोपियन मॉडल पे बेस्ड है। अब हम इसकी कुछ एजम्पशंस देख लेते हैं। Assumption of Black Scholes model याद रखिएगा, कि Black Scholes Model के छः वेरिएबल आपको याद रखने हैं। क्लियर है? वही छः वेरिएबल ऐसे हैं जिसके बेसिस पे पूरा फॉर्मूला फ्रेम हो जाएगा और इसी के बेसिस पे पूरा एजम्पशन भी है। ठीक है, तो एजम्पशंस याद करने के लिए पॉइंट्स भी हैं और एक एक लाइन हम इस चीज़ को शॉर्ट में समझ लेते हैं। तो पहली बात तो यूरोपियन स्टाइल ऑप्शन है। यूरोपियन स्टाइल ऑप्शन का क्या मतलब है, जो हमने भी देख लिया कि भाई एक्सरसाइज ऑप्शन तभी होगा जब एक्सपायरी डेट होगी, मतलब ऑप्शन का टाइम पीरियड जब जिस दिन एंड हो रहा होगा उसी दिन ये डेट, ये ऑप्शन एक्सरसाइज किया जाएगा। बाय किया ना या सेल करना जो भी राइट होगा उसी दिन होगा। दूसरा क्या कहता है, कांस्टेंट एंड नॉन वोलेटिलिटी। जो आपकी वोलेटिलिटी है, जो आपका स्टैंडर्ड डेविएशन है, वो आप जानते हो, आपका वो जानना ज़रूरी है ना। जो भी अंडरलाइंग एसेट्स है उसकी वोलेटिलिटी कितनी है वो आपकी नोन हो और वो कांस्टेंट हो, वो फ्लैक्चुएट ना कर रही हो, वो कांस्टेंट हो कि इतना ही ये डेविएट करेगा। क्लियर है? तो उसके अलावा नेक्स्ट हमारा क्या आता है, known and constant risk free rate of return. तो जो रेट ऑफ रिटर्न है वो भी आप जानते हो कि किस रेट से रिटर्न मिलेगा, और वो जो रेट का रिटर्न आपको मिलने वाला वो भी कैसा हो, कांस्टेंट हो, वो वेरी ना करने वाला है। तो जो जिस अंडरलाइंग एसेट्स के लिए आपने ये ऑप्शन किया है उस, उसके उस एसेट्स पे जो रिटर्न है वो कांस्टेंट हो और आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? उनके हिसाब से ये सारी चीज़ें हमें क्या होंगी, पता होंगी, उनका एजम्पशन था। इसके अलावा जो उनका एजम्पशन था वो क्या था, लॉग नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रिटर्न, मतलब कि जो अंडरलाइंग एसेट्स है उसका जो रिटर्न है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा, जो टाइम पीरियड रहेगा उसके हिसाब से नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा। और इसी वजह से आप इस पूरे फॉर्मूले में लॉग कैलकुलेट करते हैं, नेचुरल लॉग कैलकुलेट करते हैं, और जिसमें आप नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर जेड की वैल्यू देखते हैं। उसके पीछे रीज़न कौन है, यही आपका कि उनका ये एजम्पशन था कि जो भी रिटर्न है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा। ठीक है, इसके अलावा Black Scholes Model ये भी मानता है कि कोई ट्रांजैक्शन कॉस्ट नहीं होगी, कोई कमीशन नहीं, इस तरह का कोई मतलब ऑप्शन अगर आप खरीदने जा रहे हैं, ऑप्शन बाय करने जा रहे हैं, कॉल ऑप्शन खरीदने जा रहे हो या पुट ऑप्शन खरीदने जा रहे हो, सेल करने का राइट खरीदने जा रहे हो या बाय करने का राइट खरीदने जा रहे हो, कोई आपको कॉस्ट नहीं देना, कोई एक्सपेंस नहीं देना, कोई कमीशन नहीं देना। ऐसा कौन मानता है, Black Scholes Model मानते थे, और उसी के बेसिस पे ये मैथमेटिकल इक्वेशन दी गई है। क्लियर है? जबकि प्रैक्टिकल वर्ल्ड में ये पॉसिबल नहीं है। आप इन्हीं एजम्पशन के बेसिस पे आप इनके क्रिटिसिज्म अगर एग्जाम में आते हैं तो आप बना सकते हैं कि ट्रांजैक्शन कॉस्ट ये मान रहे हैं कि कोई ट्रांजैक्शन कॉस्ट नहीं होती, जबकि ऐसा क्या प्रैक्टिकल वर्ल्ड में है, बिल्कुल भी नहीं है। प्रैक्टिकल वर्ल्ड में ये सारे एक्सपेंसेस हमारे सामने आते हैं। दूसरा इनका एजम्पशन नेक्स्ट क्या होता है कि डिविडेंड नहीं है, मतलब ये मानते हैं कि पूरा ऑप्शन जब तक है, जितना भी टाइम पीरियड ऑप्शन का है, उस पूरे टाइम पीरियड में कोई डिविडेंड पे आउट पे नहीं किया जाएगा, कोई डिविडेंड पे नहीं किया जाएगा, जबकि प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा होना पॉसिबल नहीं होता, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। क्लियर है? तो ये आपका इस तरह का एजम्पशन मान लेना और इसी के बेसिस पे प्राइस कैलकुलेट करना थोड़ा सा, अ, सही नहीं पड़ता। तो इस तरह से आप इसको क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं। क्लियर है? तो और ये दूसरी चीज़ इनका क्रिटिसिज्म का पॉइंट ये भी बन-, मन-, बनता है कि आप वॉलेटिलिटी को और रेट ऑफ रिटर्न को कैसे फिक्स्ड और कॉन्स्टेंट कह सकते हैं कि ये कॉन्स्टेंट रहेंगे और नोन रहेंगी, है ना। समटाइम्स ये वेरी भी करती हैं। नेक्स्ट आपका एजम्पशन क्या है, एफिशिएंट मार्केट। एफिशिएंट मार्केट का मतलब मार्केट रैंडम है। रैंडम मतलब एफिशिएंट मार्केट क्या डिनोट करता है, मार्केट डिनोट करता है कि मार्केट बिल्कुल सही चल रहा है और कोई भी, कोई भी जो मार्केट के पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो इसकी मूवमेंट प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि मार्केट आगे बढ़ने वाला है, मार्केट नीचे गिरने वाला है, ये प्रिडिक्शन उनके लिए पॉसिबल नहीं होगी। तो ऐसा Black Scholes Model का मानना था, क्योंकि इस तरह के केस में आर्बिट्रेज आ जाते हैं ना, उनको पता होता है कि आगे बढ़ने वाला है ये घटने वाला है, तो उससे वो प्रॉफिट कमाना शुरू कर देते हैं। तो उनका पहला एजम्पशन क्या था कि अगर हम ऑप्शन की प्राइस कैलकुलेट कर रहे हैं तो आप ये मानिए कि मार्केट कैसा है, एफिशिएंट मार्केट है, रैंडम मार्केट है, कोई भी इसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। तो ये इनके एजम्पशंस हो गए। क्लियर है। अब हम देखते हैं कि आखिर ये तो पूरा हमने देख लिया कि भाई पूरा Black Scholes Model क्या है, एक मैथमेटिकल इक्वेशन है। मैथ्स के थ्रू इन्होंने ऑप्शन की प्राइस कैलकुलेट करने का तरीका बताया आपको, ठीक है। और मैथमेटिकल इक्वेशन में इनके वेरिएबल्स कौन-कौन से फैक्टर्स ही कैलकुलेट करने वाले हैं, यही जो इनके एजम्पशंस थे इन्हीं के बेसिस पे ये इन्होंने पूरा फॉर्मूला फ्रेम किया। सारे वेरिएबल्स जो छः वेरिएबल्स हैं उन्हीं के बेसिस पे पूरा फॉर्मूला फ्रेम किया गया। एक बार हम फॉर्मूला देख लेते हैं। तो जो कॉल ऑप्शन के लिए, जैसे पुट ऑप्शन कॉल ऑप्शन दो है, टाइप्स ऑफ ऑप्शन में पता होना चाहिए ना। तो कॉल ऑप्शन के लिए अगर हम फॉर्मूला देखें तो कॉल ऑप्शन के लिए हमारा फॉर्मूला क्या जाता है, सी इज इक्वल टू, मतलब कॉल ऑप्शन की क्या प्राइस होगी, तो S multiply by N D one minus K multiply by E to the power minus R T into N D two, ठीक है। अब इसी फॉर्मूले को हम एक और तरीके से लिख सकते हैं, that is what, C is equal to S multiply by N D one minus K upon E to the power R T, right, और फिर एन डी टू। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ये फॉर्मूला है क्या, यहाँ पे समझिएगा, ये पूरा एक वेरिएबल है, वही सारे वेरिएबल है। एस मतलब क्या है, स्पॉट प्राइस हो गई, ठीक है। पहले बड़े बड़े टर्म्स को समझते हैं। एस मतलब क्या हो गया हमारा स्पॉट प्राइस, सी हमारा कॉल ऑप्शन की प्राइस हम पता कर रहे हैं, स्पॉट प्राइस, और के हमारा डिनोट कर रहा है स्ट्राइक प्राइस। आपने जो राइट खरीदा कितने प्राइस, कितने का राइट खरीदा है, कि मतलब हम फ्यूचर में कितने पे खरीदेंगे या कितने पे सेल करेंगे, जो भी आपने राइट खरीदा उसकी स्ट्राइक प्राइस क्या है। तो के हमारा स्ट्राइक प्राइस हो गया, spot price strike price, clear है। और आर और टी क्या है, आर और टी हमारा रेट ऑफ रिटर्न है और टी मतलब हमारा टाइम पीरियड के एक्सपायर होने में कितना टाइम पीरियड है। इनके वेरिएबल्स तो क्लियर हो गए। तो स्पॉट प्राइस होना, स्ट्राइक प्राइस होना और आपका रिस्क फ्री रिटर्न होना और टाइम पीरियड होना, ये चार वेरिएबल आपके सामने हैं। और टाइप्स ऑफ ऑप्शन मतलब कॉल, तो ये पांच वेरिएबल हमारे सामने दिख रहे हैं। अब हमारा क्या हो गया, ये जो एन डी वन और एन डी टू है ना, ये मार्केट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। और यहाँ से हम वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, डी वन डी टू की वैल्यूज कैलकुलेट करते हैं, और पूरा ये सारा मैथमेटिकली है जो कि अभी हम आपको यहाँ पे क्लियर कर देते हैं। तो देखिए ये हमारा नोटेशन हो गया, spot price, strike price, E हमारा कांस्टेंट वैल्यू होती है two point seven one eight three, जो हमें पता है एलिप्सन है हमारा, हमने पहले भी देखा कंटिन्यूस कंपाउंडिंग की वजह से हम ये लिखते हैं ई के पावर में, राइट। तो और स्टॉक मार्केट में पूरा कंटिन्यूस चीज़ें होती हैं, जो प्राइसेस होती हैं वो कंटिन्यूस वेरी करती हैं, तो हम कंपाउंडिंग भी उसी तरीके से करते हैं। R risk free rate of return होगा जिसमें हम कंपाउंडिंग करेंगे, और टी हमारा टाइम ऑफ एक्सपायरेशन हो गया, क्लियर है। अब यहाँ पे सबकी वैल्यू तो हमें मिल जाएगी क्योंकि सबकी वैल्यू नोन हो जाती है, लेकिन N D one N D two की वैल्यू हमें ऐसे नहीं मिलती है।
एन डी वन और एन डी टू हमें कैलकुलेट करना पड़ता है। अब एन, एन जो है वो नेचुरल लॉग, एन जो है आपका ना वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड टेबल किससे हमारी वैल्यू निकलती है, जेड की वैल्यू निकलती है। तो एन को साइड करिए, हमें क्या निकालना होता है, डी वन और डी टू निकालना होता है। और डी वन डी टू कैसे निकलता है, लॉग की हेल्प से निकलता है। तो देखिए एल एन क्या है, नेचुरल लॉग, तो natural log spot price divide by strike price plus हमने कर दिया वही रेट प्लस अब वॉलेटिलिटी था हमारा ना डेविएशन कि कितना वॉलेटाइल है, तो ये हमारा हो गया डेविएशन का, क्लियर है, मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू ये हो गया। और इसको मल्टीप्लाई करेंगे टाइम पीरियड से, कितना एक्सपायर होने में टाइम पीरियड बचा हुआ है। अगर डेज़ में है, आपको क्वेश्चन में डेज़ दिया गया है तो डेज़ ट्वेंटी डेज़ है, ट्वेल्व डेज़ है, सिक्सटी डेज़ है, जो भी डेज़ है तो sixty divide by three sixty five कर दीजिएगा। और अगर मंथ सीधे सीधे समझ में आ रहा है तो मंथ और डिवाइड बाई ट्वेल्व कर दीजिएगा। इस तरह इसको फ्रैक्शन में ले लीजिएगा, डेसिमल में ले लीजिएगा, ठीक है। और डिवाइडेड, होल डिवाइडेड बाई क्या है, standard deviation multiply by under root of वो टाइम पीरियड, वही आपका डेसिमल में जो आप निकालेंगे टाइम पीरियड वो आपका हो जाएगा उसका अंडर रूट, क्लियर है। और जब एक बार आपका डी वन निकल जाता है तो डी टू बहुत ईजी है। डी वन की वैल्यू में से यही जो आपका, आपका डिनोमिनेटर में है ना, तो वो उसी को हम यहाँ पे माइनस कर देते हैं, क्लियर है। तो ये आपका, आपका डी टू की वैल्यू आ जाती है। और अगर डी टू का पूरा फॉर्मूला देखना हो, आप डी टू का पूरा फॉर्मूला लिख सकते हैं, सेम डी वन की तरह रहेगा, लेकिन बस जहाँ आर प्लस स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर है ना, वहाँ आर माइनस हो जाएगा, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, आर माइनस, क्योंकि यहाँ पे डी वन में से माइनस हो रहा है ना स्टैंडर्ड डेविएशन का, तो वहाँ आर प्लस की जगह क्या हो जाएगा, आर माइनस हो जाएगा। तो डी वन डी टू का फॉर्मूला एग्जैक्ट सेम होता है, बस आर प्लस की जगह आर माइनस हो जाता है। और या फिर डी टू डी वन की वैल्यू निकालिए और सीधा उसमें से ये जो आपका डिनोमिनेटर का फिगर है वही माइनस कर देंगे, आंसर आ जाता है। तो एल एन क्या हो गया, नेचुरल लॉग हो गया, और ये हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन हो गया, क्लियर। स्टैंडर्ड डेविएशन को हम फिगर से डिनोट कर देते हैं। तो ये हमारा आपका आ गया पूरा का पूरा Black Scholes Model का फॉर्मूला। अब इस पर न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करते हैं वो जस्ट हम अभी नेक्स्ट वीडियो में देख लेते हैं कि एक न्यूमेरिकल लेके इसी फॉर्मूले पे अप्लाई करके हम इस पूरे को समझ लेते हैं कि कैसे होता है, ठीक है। फॉर्मूला इजी है, थोड़ा लॉग वगैरह का है, हाँ इसको सॉल्व करने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन अगर आप इस फॉर्मूले को ईजी तरीके से समझिए तो आप सारे वेरिएबल्स को याद रखिए और कुछ करना नहीं है। स्पॉट प्राइस को लेना है, स्पॉट प्राइस को एन डी वन से मल्टीप्लाई कर देना, फिर माइनस लगाना है और स्ट्राइक प्राइस डिवाइड बाई वही कौन कॉन्टिन्यूस कंपाउंडिंग करनी है ना, तो कॉन्टिन्यूस कंपाउंडिंग कैसे करेंगे, ई के पावर में आर टी, भाई कितना रेट है और कितना टाइम पीरियड, तभी तो कंपाउंडिंग कर पाएंगे। तो बस के डिवाइड बाई ई के पावर आर टी और एन डी टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो एन डी वन से स्पॉट प्राइस को मल्टीप्लाई करिएगा और एन डी टू को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, कॉस्ट डिवाइड बाई कंपाउंडिंग करके, बस sorry strike price divide by compounding करके, और दोनों के बीच का डिफरेंस है, मतलब माइनस आपका बीच में साइन लगेगा। बहुत ईजी फॉर्मूला है, अगर आप इस।